नमस्कार सत्यहिंदी.com में आपका स्वागत है एक नजर डालते हैं अब तक की सुर्खियों पर भारत में पिछले 24 गंटे में कोरोना के 78,524 नए मामले रिपोर्ट किये गए हैं और इस दोरान 971 लोगों को अपनी जान गवानी बड़ी देश में कुल संक्रमितों की संक्या 68,35,656 हो गई है और मरने वालों की तादाद 1,55,526 हो चुकी है भारत में एक्टिव केस 9,24,25 हैं और 58,27,705 लोग ठीक हो चुके हैं कनाटक में एक दिन में एक लाग से जादा लोगों की कोरोना की जाच की गई जिन में से 10,947 लोग संक्रमित पाए गए राजज में संक्रमितों की कुल संक्या 6,66,652 हो गई है इन में से 1,16,153 सक्रिय मामले हैं बीते 24 गंटों के दौरान कोरोना से 55 लोगों की मौत हुई और इसके साथ ही राजज में कोरोना वाइरस से मरने वालों की संक्या 3,190 हो चुकी है गुजरात की बात करें तो बुदवार को कोरोना संक्रमितों के 1,311 नए मामले सामने आए इसके साथ ही संक्रमितों की कुल संक्या 1,46,673 हो गई 9 मरीजों की मौत हो जाने के बात से राजज में वाइरस से मरने वालों का आकड़ा 3,531 हो गया है स्वास विवाक के आकड़ों के मताबिक 1,414 मरीजों को बीते दिन डिश्चार्ज किया गया इसके साथ ही राजज में कोरोना से उबरने वालों की कुल संक्या 1,26,000 से जादा हो गई है प्रधान मंत्री नरेन मोदी आगामी त्योहारों ठंड के मौसम में कोरोना महमारी से बचाव के लिए आज जन अंदोलन की शुरुआत करेंगे प्रधान मंत्री मोदी ट्वीट के जरिये इस अभियान की शुरुआत करेंगे यह अभियान आगामी त्योहारों और सर्दी के मौसम के साथ साथ अर्थ व्यवस्ता को पट्री पर लाने के लिए खोले गए बाजारों समेत अन्य चीजों को ध्यान में रखते हुए शुरू किया जा रहा है केंद्री मंत्री प्रकाश जावलेकर ने कहा कि कोरोना से बचाओ का हतियार मास्क पहनना सामाजिक दूरी का पालन करना और हाथ धोना है इसी सिद्दांत का पालन करते हुए सारवजने के स्थानों पर इन उपायों के बारे में जागरुकता बढ़ाने के लिए अभियान को शुरू किया जाएगा कोरोना वाइरस संक्रमण की वज़े से चार दिनों तक अस्पताल में भरती रहने के बाद अमेरिकी राष्टपती डोनल्ड टरमप अप काम पर वापस लोट आये हैं अस्पताल से लोटने के बाद उन्होंने एक वीडियो संदेश जारी कर अपने स्वास के बारे में जानकारी दी राष्टपती टरमप ने वीडियो में चीन पर हमला करते हुए कहा है मुझे चीनी वाइरस का संक्रमण हुआ इसमें आपकी गलती नहीं है उन्होंने कहा कि ये चीन की गलती है और चीन को इसका खामयाजा भुगतना होगा उन्होंने कहा कि चीन ने इस देश के साथ जो किया है उसे इसकी कीमत चुका नहीं होगी दुनिया में कोरोना वाइरस का ग्राफ एक बार फिर उपर चड़ा है बीते दिन दुनिया में पहली बार एक दिन में 3,42,000 कोरोना के मामले सामने आए और 5,882 मरीजों को जान गबानी पड़ी दुनिया भर में अब तक 3,63,000,000 लोग कोरोना से संक्रमित हो चुके हैं इसमें से 10,69,000 लोगों ने अपनी जान गबा दी है वहीं 2,44,000,000 से जादा मरीज ठीक हो चुके हैं दुनिया में कोरोना वाइरस से तीसरे सबसे जादा प्रभावित देश ब्राजील में संक्रमितों की संख्या 50,000,000 के पार पहुँच गई है यहां 1,48,000 से जादा मरीजों की मौत हो चुकी है वहीं महामारी से सबसे जादा प्रभावित देश अमेरिका में कुल 70,76,000 लोग संक्रमित हुए हैं इन में से और 85,83,000 मरीज ठीक हो चुके हैं जबकि 2,16,000 मरीजों की मौत हो गई अमेरिका और ब्राजील में दुनिया की 36,000 कोरोना मामले हैं अलाकि इन दोनों देशों में कुरोना वायरिस के नए मामलों की रफ्तार भारत के मुकाबले आधी है आज के खबरों में बस इतना है बाकी खबरों के लिए बने रही है सत्यहिंदी.com के सांथ